नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, आज खबर ये आ रही है कि एक तरफ यूएस का इलेक्शन शुरू होने वाला है नवंबर मंथ के अंदर और दूसरी तरफ Russia ने अपने सुखोई 57 फाइटर जेट के साथ में एक डेडली हाइपरसोनिक मिसाइल को इंटीग्रेट कर दिया है। और इसका भारत के साथ क्या संबंध है, क्या भारत भी इस हाइपरसोनिक मिसाइल को खरीद सकता है, इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हमेशा से ही Russia और अमेरिका के बीच में एक हथियारों की दौड़ रही है। हालांकि ये दोनों शीत युद्ध के अंदर भी उलझे रहे हैं पीछे अगर हम हिस्ट्री के अंदर जाएं, लेकिन अभी दोस्तों ऐसी बात नहीं है, लेकिन फिर भी दोनों के अंदर एक हथियारों की होड़ लगी रहती है कि किसके पास ज्यादा पावरफुल वेपन है। ऐसे में यूएस का एफ थर्टी फाइव हमेशा ही चर्चा के अंदर रहा है, जब भी फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट की बात होती है, उसकी कैपेबिलिटीज की बात होती है। लेकिन अब Russia ने फैसला किया है कि अपने fifth generation fighter jet Sukhoi 57 के साथ में K H forty seven M two Kinzhal nuclear capable hypersonic missile को इंटीग्रेट करने का। तो ऐसे में अब ये पावर Russia की तरफ जाती हुई दिखाई दे रही है और ये इंपॉर्टेंट तब भी हो जाता है जब Russia के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने ये कहा था कि अगर उनके ऊपर कोई भी हमला होता है तो वे एटॉमिक अटैक से इसका जवाब देंगे। इससे पहले दोस्तों रशियन स्टेट न्यूज एजेंसी ने कहा था कि सुखोई 57 के साथ हाइपरसोनिक मिसाइल को इंटीग्रेट करने का प्लान है और ये उसके स्टेट आर्मामेंट प्रोग्राम 2018 से 2027 के हिसाब से किया जाना था। लेकिन अभी फैसला ये किया गया है कि किंजल मिसाइल जो कि एक हाइपरसोनिक मिसाइल है उसी से मिलती जुलती मिसाइल इसके ऊपर लगाई जाएगी, यानी कि दोस्तों उसी मिसाइल की इंटर बॉडी के अंदर कुछ चेंज करके और उसके साइज को छोटा करके इसके अंदर इंटीग्रेट किया जाएगा। और जहां तक दोस्तों किंजल मिसाइल की बात है तो ये एक nuclear capable air launched ballistic missile है और माना जाता है कि इसकी रेंज 2000 किलोमीटर से ज्यादा है और इसकी मैक्सिमम स्पीड 10 मैक है। इस मिसाइल ने 2017 के अंदर सर्विस के अंदर एंटर किया और साथ ही इसकी क्षमता है कि ये किसी भी फ्लाइट की स्टेज पे मैनूवर कर सकती है, यानी कि अपनी दिशा बदल सकती है, इसीलिए रडार के पकड़ के अंदर आना इसका मुश्किल है। और ये न्यूक्लियर और कन्वेंशनल दोनों तरह के वारहेड लेके जा सकती है। और ये Russia के उन छह वेपन सिस्टम जो पिछले दो साल के अंदर रिवील किए गए हैं उन्हीं का एक हिस्सा है। और दोस्तों अगर Russia की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की माने तो ये मिसाइल स्पेशली इसलिए बनाई गई है कि ये अभी जितने भी एग्जिस्टिंग एयर और anti ballistic missile defence system है उन सभी को डिस्ट्रॉय कर सके, यानी कि ये उनकी पकड़ में आती ही नहीं है। और दोस्तों जहां तक बात है S U fifty seven fighter jet की, तो ये 2010 के अंदर पहली बार दिखाई दिया था। Russia का सबसे एडवांस फाइटर जेट है, कॉम्पोसाइट मटेरियल से बना है और इसका एरोडायनामिक कॉन्फ़िगरेशन ऐसा है कि इसके अंदर इंफ्रारेड सिग्नेचर केवल नाम मात्र का ही होता है, बहुत ही लो लेवल का रडार इसके अंदर सिग्नेचर है। जहां तक इसके कंपैरिजन की बात है एफ थर्टी फाइव और एफ ट्वेंटी टू रैप्टर से, तो इसके अंदर सुपर मिनूवरेबिलिटी है, साथ ही स्टेल्थ और एडवांस एवियोनिक्स भी इसके अंदर लगे हुए हैं। और अभी दोस्तों अगर हाइपरसोनिक मिसाइल को इसके साथ इंटीग्रेट कर दिया जाता है तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम अमेरिका के लिए ये होगी कि अभी फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट की मार्केट के अंदर उसके एफ़ थर्टी फाइव का ही नाम आता था, लेकिन अब एस यू फिफ्टी सेवन से भी उसे कड़ी टक्कर मिलेगी। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, इस फाइटर जेट को इंडिया के साथ मिलकर Russia बना रहा था, जिसका नाम एफ़ जी एफ़ ए था, लेकिन बाद में वो प्रोग्राम रद्द हो गया। लेकिन इंडियन एयरफोर्स के चीफ ने यह कहा था कि हम इस फाइटर जेट का इंतजार करेंगे कि ये रशियन सर्विस के अंदर कब आता है और उसके बाद इसकी परफॉर्मेंस को देख के हम इसे खरीदने का फैसला कर सकते हैं। और अभी दोस्तों चाइना के साथ बहुत ज़्यादा तनाव चल रहा है और इंडिया को नए फाइटर जेट खरीदने भी है, तो ऐसे में अगर इंडिया सुखोई 57 के साथ चला जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी, क्योंकि उसे हाइपरसोनिक मिसाइल भी मिलेगी। और साथ ही दोस्तों इंडिया Russia के साथ ये भी डील कर सकता है कि भविष्य के अंदर ये फाइटर जेट और ये मिसाइल चाइना को कभी भी न दी जाए और Russia इस बात पे एग्री कर लेगा, क्योंकि माना जाता है इंडिया के कहने के बाद ही एस चार सौ सिस्टम की सप्लाई Russia ने चाइना को रोक दी। हालांकि उसे एस चार सौ वह दे चुका है, लेकिन ये कुछ उसी से जुड़े सिस्टम थे और कुछ अपग्रेड करने की बात थी जिसे Russia ने मना कर दिया इंडिया के कहने पे। तो ऐसे में इंडिया के पास ये जरूर मौका है कि वह S U fifty seven fighter jet को भी खरीदे और साथ ही किंजल मिसाइल जो कि एक हाइपरसोनिक मिसाइल है इसके साथ में आने वाली, वो भी इंडिया को मिल सकती है और चाइना को वह एक कड़ी टक्कर दे सकता है। धन्यवाद, जय हिंद।